हेलो बच्चों, welcome to Centum Academy YouTube channel. तो आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक और वीडियो, और ये video Art of Problem Solving के सीरीज़ में अगला वीडियो है। इस वीडियो में बेसिकली हम लोग एक determinant सॉल्व करने वाले हैं दोस्तों। बट रुकिए ज़रा एक मिनट, आप क्वेश्चन को देख लीजिए। क्वेश्चन को देखते ही आपके दिमाग में आएगा, यार इतने गंदे एंगल क्यों दिए गए हैं इस क्वेश्चन में। अगर आप देख रहे होगे कि इस determinant में जो एंगल दिए गए हैं टू पाई बाई सिक्सटी थ्री है, थ्री पाई बाई सेवेंटी है, फोर पाई बाई सेवेंटी सेवन है, पाई बाई सेवेंटी टू है, पाई बाई फोर्टी है, थ्री पाई बाई एटी एट है। कुल मिला के ये एंगल्स इतने गंदे हैं कि अगर आप इसको सॉल्व करने जाओगे ब्रूट फोर्स से तो दोस्तों आपको रियलाइज़ होगा कि आपका प्रॉब्लम काफ़ी पेचीदा बन रहा है। ठीक है, तो दोस्तों आज का सवाल इसी पे तो है। आज देखेंगे कि ऐसे वियर्ड लुकिंग determinant प्रॉब्लम को हमें आसानी से कैसे सॉल्व करना है। ओके, तो चलिए देखते हैं इस सवाल को थोड़ा डिटेल में। तो जो एंगल्स यहाँ पे दिख रहे हैं दोस्तों, जो कि काफ़ी वियर्ड एंगल हैं, उनको हम इस प्रकार से लिखेंगे। तो ये जो cos two pi by sixty three है दोस्तों, उसको हम लिखेंगे cos pi by seven minus pi by nine. तो cos of pi by seven minus pi by nine. दूसरा एंगल को देखते हैं, cos three pi by seventy, three pi by seventy को हम लोग लिखेंगे pi by seven minus pi by ten. ठीक है, तो अच्छा ये मैं क्यों कर रहा हूं ये हम आखिरी में समझेंगे। तो सबसे पहले आइए सारे एंगल्स को हम लोग एक फॉर्म में ब्रेक कर लेते हैं, और जैसे मैं ब्रेकअप करूंगा आपको समझ में आ जाएगा कि कारण क्या था वो ब्रेकअप करने का। ठीक है, तो cos four pi by seventy seven हम लोगों ने ब्रेक कर लिया है cos pi by seven minus pi by eleven में। ठीक है, चलिए उसी प्रकार से cos pi by seventy two को भी ब्रेक कर लेते हैं cos pi by eight minus pi by nine, right. Cos pi by forty को भी ब्रेक कर लेते हैं cos of pi by eight minus pi by ten. ठीक है, cos three pi by eighty eight को भी ब्रेक कर लेते हैं cos pi by eight minus pi by eleven में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं धीरे धीरे। वन वन क्या है दोस्तों, cos zero. ठीक है, तो cos zero को भी एक चैलेंजिंग वे में मैं लिख देता हूं। तो बेसिकली ये चैलेंजिंग नहीं है, ये एक तरीका है इसको ब्रेक करने का जिसका यूटिलाइजेशन हम थोड़ी देर में करेंगे। Cos pi by ninety को हम लिख सकते हैं cos of pi by nine minus pi by ten, और lastly cos two pi by eleven को लिख लेते हैं cos pi by nine minus pi by eleven. ठीक है, ठीक है। अब दोस्तों आइए थोड़ा नज़र दौड़ाते हैं एक बेसिक से ट्रिग्नोमेट्रिक कंपाउंड एंगल आइडेंटिटी पे। हम और आप सब जानते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि कॉस ए माइनस बी होता है cos A cos B plus sine A sine B, ठीक है। अगर आप ये वीडियो को देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको थोड़ा बहुत नॉलेज तो ट्रिग्नोमेट्री का होगा ही, ठीक है, क्योंकि डिटर्मिनेंट्स आता है ट्वेल्व में, ट्रिग्नोमेट्री हो जाती है इलेवेंथ में, तो ये कंसेप्ट तो आपको आता ही होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम में हम लोग इस चीज़ का ध्यान रखते हुए DETERMINANT डेल्टा को ब्रेक करेंगे as product of two determinants. जी हाँ दोस्तों, ये सवाल जो है एक्चुअली प्रोडक्ट ऑफ डिटर्मिनेंट्स का सवाल है। यहाँ आपको ब्रूट फोर्स यूज नहीं करना है। अगर आप ब्रूट फोर्स करने जाओगे तो आप सवाल कभी भी सॉल्व नहीं कर पाओगे, या अगर आप सॉल्व करते भी हो तो आपको एटलीस्ट फाइव टाइम्स ज़्यादा टाइम लगने वाला है, ठीक है। तो आइए देखते हैं इस सवाल को हम लोग प्रोडक्ट ऑफ टू डिटर्मिनेंट्स में कैसे ब्रेक करते हैं। तो दोस्तों ये जो टर्म आपको दिख रहा है cos pi by seven minus pi by nine, ठीक है, तो ये जो टर्म है cos of pi by seven minus pi by nine, ठीक है, इस टर्म को हम लोग लिख सकते हैं cos pi by seven cos pi by nine plus sine pi by seven sine pi by nine, ठीक है। तो देखिए अब मैं क्या करूंगा, इस DETERMINANT को मैं ब्रेक करूंगा टू डिटर्मिनेंट्स के प्रोडक्ट में, ठीक है, और इस टर्म को जनरेट करने के लिए मैं क्या करूंगा, यहां पे बैठाऊंगा cos पाई बाय सेवन को, sin पाई बाय सेवन को और जीरो को, और यहां मैं बैठाऊंगा cos pi by nine sine pi by nine, और ये एलिमेंट आप कुछ भी रख सकते हो, तो मैंने क्वेश्चन मार्क रख दिया यहाँ पे। तो दोस्तों आपको याद होगा जब हम DETERMINANT का मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो DETERMINANT का मल्टीप्लिकेशन आप रो विथ रो मल्टीप्लिकेशन से कर सकते हैं, रो विथ कॉलम मल्टीप्लिकेशन से कर सकते हैं, कॉलम विथ रो मल्टीप्लिकेशन से कर सकते हैं और कॉलम विथ कॉलम से भी कर सकते हैं। तो अनलाइक इन मैट्रिसेस जहां पे आप हमेशा रो को कॉलम से मल्टीप्लाई करते हैं, जहां आप row of the pre factor को column of the post factor से मल्टीप्लाई करके उसका प्रोडक्ट निकालते हैं, DETERMINANT में ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता। तो यहां साफ तौर पे आपको दिख रहा होगा कि जब हम लोग cos पाई बाय सेवन का मल्टीप्लिकेशन cos पाई बाय नाइन के साथ करें, sin पाई बाय सेवन का मल्टीप्लिकेशन sin पाई बाय नाइन के साथ करें और जीरो का मल्टीप्लिकेशन इस क्वेश्चन मार्क के साथ करें और उसको ऐड कर दें, तो दोस्तों हमें मिलके आ जाएगा क्या, हमें मिलके आ जाएगा ये first row first column element, ठीक है। अब हम लोग कुछ यही तरीका बाकी एलिमेंट्स के साथ भी दोहराएंगे, यही तरीका हम लोग बाकी एलिमेंट्स के साथ भी दोहराएंगे। तो आइए देखते हैं बाकी के एलिमेंट्स हमें कैसे मिलते हैं। बहरहाल मैं इस हाँ, ब्रिज को हटा देता हूं। अब देखिए, अब हमें चाहिए cos pi by seven minus pi by ten. हमें क्या चाहिए? Cos pi by seven minus pi by ten, ठीक है। तो उसको करने के लिए ये पहला रो तो हम लोगों ने ऑलरेडी बना लिया है दोनों डिटर्मिनेंट्स के। अब आइए मैं सेकेंड DETERMINANT का दूसरा रो बनाता हूं यहाँ पे। तो आपको ये जान के खुशी होगी कि हम यहाँ पे जैसे ही cos pi by ten और sin pi by ten और यहाँ पे ये अननोन एलिमेंट है, इसको जानने की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी ज़ीरो मौजूद है। ये ज़ीरो सब कुछ का ख्याल रख लेगा, तो आपको ये क्वेश्चन मार्क पता करने की ज़रूरत नहीं है। तो जब हम पहले वाले DETERMINANT के फर्स्ट रो को दूसरे वाले DETERMINANT के सेकेंड रो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप खुद देख पाओगे दोस्तों आपका cos of pi by seven minus pi by ten बन के आ जाता है, ठीक है। तो चलिए उसी प्रकार से बिना किसी विलंब के आइए हम यहाँ पे third row of the second determinant भी लिख देते हैं। तो हमें जनरेट करना है क्या? हमें जनरेट करना है ये cos pi by seven minus pi by eleven. तो आप इस बात को गेस कर पा रहे होगे कि यहाँ तो आना चाहिए भैया क्या, cos pi by eleven sine pi by eleven. और ये थर्ड एलिमेंट की हमें दरकार नहीं है तो आप उसको क्वेश्चन मार्क के रूप में छोड़ दीजिए। तो जैसे ही आप DETERMINANT वन के फर्स्ट रो को DETERMINANT टू के second row, sorry first row second row third row से मल्टीप्लाई करोगे, आपका ये पूरा का पूरा फर्स्ट रो क्रिएट होके आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए विलंब किस बात की, अब जनरेट करते हैं सेकेंड रो के एलिमेंट्स को। तो दोस्तों अब हमें सेकेंड DETERMINANT में कुछ नहीं करना, अब जो करना है फर्स्ट DETERMINANT में करना है। तो ये फर्स्ट DETERMINANT का सेकेंड रो बन जाएगा cos pi by eight sine pi by eight और ज़ीरो, क्योंकि दोस्तों हमें क्या जनरेट करना है, अब हमें जनरेट करना है इस एलिमेंट को, ठीक है। तो पाई बाय एट हमें चाहिए था क्योंकि पाई बाय नाइन तो ऑलरेडी सेकेंड DETERMINANT में ऑलरेडी मौजूद है। तो cos pi by eight sine pi by eight और ज़ीरो। और लास्टली अगर आप देखोगे तो हमें अब चाहिए होगा cos pi by nine sine pi by nine और ज़ीरो, ठीक है। तो दोस्तों इन दोनों DETERMINANT का जब आप प्रोडक्ट लोगे तो जाहिर सी तौर पे आपका जो गिवन DETERMINANT है वो बन के आ जाएगा। तो आप सोच रहे होगे इससे हमारा काम आसान कैसे हुआ? बिल्कुल हुआ ना। अगर आप देखोगे तो आपका जो पहला DETERMINANT है उसके जो थर्ड कॉलम में जो एलिमेंट्स हैं वो सारे ज़ीरो हैं। इससे क्या हुआ दोस्तों, ये पूरा का पूरा DETERMINANT ज़ीरो हो गया, ठीक है। और दूसरे DETERMINANT को निकालने की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि अगर ज़ीरो से कुछ भी आप मल्टीप्लाई करोगे, जो भी आपका DETERMINANT टू रहा होगा उसका आंसर तो ज़ीरो ही आना है अल्टीमेटली। तो दोस्तों ये हमारा हो गया आंसर, जो कि option number option number A है।
तो दोस्तों आशा करता हूँ इस वीडियो से आपने सीखा होगा कि ब्रूट फोर्स से हर बार काम संभव नहीं होता, हर बार काम आसान नहीं होता। तो हमें कभी-कभी थोड़ा सोचना पड़ता है। We have to take a step back, think through and then start solving the question. Thank you so much for watching. Stay safe and keep learning.